दोस्तो आप लोग बचपन से लेकर आज तक नटराज या फिर दूसरे पेंसिल के उपर काले इससे को जरूर देखा होगा लेकिन दोस्तो क्या आपने कभी ये सोचा है कि आखिर पेंसिल के उपर ये काला भाग क्या होता है और इसके पीछे क्या कारड होता है आईए जानते हैं इस वीडियो में दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दे कि इसके पीछे कोई खास वज़ा तो नहीं है या कलर पट्टी सिर पेंसिल को एक पचान देता है और इसके साथ या एक मार्केटिंग इस्ट्रेटेजी भी है दोस्तों जब पेंसिल छोटी हो जाती है और काले वाले भाग तक पहुचने वाली होती है तो उसे इस्तिमाल करने वाले बच्चे को लगता है कि या पेंसिल अब खत्म हो गई है लेकिन दोस्तों फिर भी उस पेंसिल का उप्योग किया जा सकता है लेकिन उनके दिमाग में यह विचार होता है कि काले भाग तक पेंसिल आ जाने के बाद यह खत्म होने वाली है और हमें नई पेंसिल ले लेनी चाहिए और वास्तों में पेंसिल छोटी होने के बाद बच्चे उस पेंसिल को छोड़का दूसरी पेंसिल ले लेते हैं दोस्तों आपको वीडियो कैसा लागा आप कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्लेस कर लें